हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। Class-12th Physics Ncert में Chapter-7 चल रहा है बच्चों, जिस चैप्टर का नाम है प्रत्यावर्ती धारा, जिसमें आज एक महत्वपूर्ण प्रश्न करने वाले हैं कि प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में प्रेरक और संधारित्र जुड़ा है तो परिपथ का आरेख बनाना है, धारा और कलांतर का मान निकालना है, परिणामी वोल्टेज भी निकालना है और प्रतिबाधा कितना होता है ये चीज निकालना है। प्रतिबाधा का मतलब बच्चों, जो आपने यहाँ पर प्रेरक और संधारित्र जोड़ रखा है तो इसके द्वारा कितना अवरोध डाला जाता है वो आपका प्रतिबाधा कहलाता है। आप लोगों को मैंने समझाया था प्रतिरोध चालक तार द्वारा डाला गया अवरोध है, लेकिन जब किसी प्रेरक कुंडली के द्वारा या संधारित्र के द्वारा अवरोध डाला जाता है उसे प्रतिघात कहते हैं। लेकिन कॉम्बिनेशन में जब अवरोध डाला जाता है, जैसे यहां पे बच्चों आपका ये क्या है, यहां पर देखिए प्रेरक कुंडली और यहां पर एक संधारित्र जुड़ा है, तो फिर इनके द्वारा जो अवरोध डाला जाएगा वो आपका प्रतिबाधा कहलाएगा। तो माना मानकर चलेंगे कि कैपिटल एल का जो प्रेरकत्व रखने वाला एक प्रेरक कुंडली है और सी धारिता वाला एक संधारित्र है, जिसको हम प्रत्यावर्ती धारा स्रोत के साथ श्रेणी क्रम में जोड़ रखें बच्चों, V naught sine omega T. ठीक है, ये प्रत्यावर्ती वोल्टता का समीकरण होता है जिसको आपको स्टार्टिंग में लेकर चलना ही पड़ेगा। कोई भी थ्योरम पढ़ते हैं, अब थोड़ा सा मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूं कि एमपी बोर्ड में यह थ्योरम नहीं पूछा जाता, एमपी बोर्ड के सिलेबस से यह थ्योरम कट चुका है। एमपी बोर्ड वाले बच्चे ना पढ़ेंगे तो भी चल जाएगा, लेकिन अदर स्टेट वाले बच्चे जैसे सीजी में अभी ये थ्योरम है, यूपी में तो कट गया है, लेकिन जो आपका बिहार बोर्ड है वहां ये थ्योरम है, तो मुझे कराना जरूरी रहता है क्योंकि बहुत सारे बच्चे जुड़े रहते हैं तो मैसेज करते हैं सर आपने ये थ्योरम क्यों नहीं कराया। बहुत ही सिंपल करेंगे बच्चों। सबसे पहले हमने ये चित्र बनाया, यही तो आपका आरेख होता है। तो हमने कहा कि मानक प्रेरक एक एल है और संधारित्र सी है, इसके हम श्रेणी क्रम में एक प्रत्यावर्ती धारा स्रोत जोड़ दिए हैं। किसी क्षण प्रत्यावर्ती वोल्टता का जो समीकरण है V बराबर V naught sine omega T हो गया। अब बच्चों आप लोगों ने पढ़ा होगा ओम के नियम से, जैसे हम इस परिपथ में धारा प्रवाहित करते हैं तो इसके बीच जो वोल्टेज होगा और इसके बीच जो वोल्टेज होगा उसका मान कितना होगा। तो आपने ओम का नियम पढ़ा होगा, यदि ओम का नियम नहीं पढ़े तो फिर बाद में भाई पढ़ लेना, ठीक है। ओम का नियम होता है V बराबर I R. क्या होता है बच्चों? V बराबर I R. तो यदि प्रतिरोध जुड़ा रहता है तो चलो ये ठीक है, लेकिन यहां पर क्या जुड़ा हुआ है, आपका प्रेरक कुंडली जुड़ा है, तो वी एल बराबर होगा I into x L.
I into X L होगा, ध्यान रखना वी एल बराबर होगा आई इंटू एक्स एल, ठीक है। और बच्चों यदि मैं इस संधारित्र के लिए वी सी की बात करूं तो वी सी बराबर हो जा हो जाएगा आई इंटू एक्स सी, जहां बच्चों एक्स एल क्या है आपका प्रेरकीय प्रतिघात है और एक्स सी क्या है संधारित्रीय प्रतिघात है। अब ये अवरोध है बच्चों आर, तो ये भी एक अवरोध है, एक्स एल एक्स सी भी अवरोध है, याद रखिएगा। आर क्या है प्रतिरोध, प्रतिरोध है क्या परिपथ में डाला गया अवरोध चालक द्वारा, लेकिन जब प्रेरक कुंडली द्वारा अवरोध डाला जाता है उसे हम प्रतिघात कहते हैं, संधारित्र के द्वारा अवरोध डाला जाता है उसे भी प्रतिघात कहते हैं, इसलिए एक्स सी और एक्स एल से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये दोनों समीकरण आपको पता होना चाहिए, ठीक बच्चों। तो हमने कहा कि भाई साहब कि जब किसी क्षण टी पर परिपथ में धारा प्रवाहित करते हैं तब यदि हम प्रेरकत्व के सिरों के बीच वोल्टता की बात करें तो वी एल बराबर आई इंटू एक्स एल हो जाएगा, समीकरण हो जाएगा। और संधारित्र के सिरों के बीच जो वोल्टता बच्चों कितना हो जाएगा, वी सी बराबर आई इंटू एक्स सी हो जाएगा। जहां एक्स एल क्या है तो ये आपका हो जाएगा बच्चों प्रेरकीय प्रतिघात, और एक्स सी क्या है तो ये आपका संधारित्रीय प्रतिघात है। बताना जरूरी है, नहीं तो फिर कंफ्यूज हो जाओगे ना कि सर आपने बताया नहीं, ये क्या पढ़ा दिए, हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा। तो ये चीज आपको क्लियर होना चाहिए। अब बच्चों यहां तक क्लियर है, थोड़ा बहुत आपको समझना जरूरी है कि मैं क्या समझा रहा हूं। जब हम बात करते हैं कि एक प्रेरक कुंडली जुड़ा हो, जब एक प्रेरक कुंडली जुड़ा हो, ध्यान से देखिएगा कि ये धारा है बच्चों और एक प्रेरक कुंडली जुड़ा हो, तो जब प्रेरक कुंडली की बात करते हैं तो भाई साहब प्रेरक कुंडली की वोल्टता वी एल वो हमेशा धारा से 90 डिग्री अग्रगामी होता है। ये नोट करके चलना, ये हमेशा आप नोट कर लेना बच्चों, ठीक है। जब हम बात करते हैं कि एल जुड़ा है तो धारा से हमेशा अग्रगामी होता है, और जब केवल सी जुड़ा होगा बच्चों तो सी जो होता है धारा से 90 डिग्री पश्चगामी होता है, धारा से 90 डिग्री पश्चगामी होता है। तो वी एल और वीसी के बीच जो परिणामी वोल्टता है तो ये हो जाएगा अधिक वाले में से कम वाले को घटा देंगे तो परिणामी वोल्टता आ जाएगा। फिर से समझना बच्चों, जब आपका एक प्रेरक कुंडली जुड़ा रहता है तो प्रत्यावर्ती धारा से 90 डिग्री अग्रगामी होता है, और जब आपका एक संधारित्र जुड़ा होता है तो 90 डिग्री कला में पश्चगामी होता है, इसलिए हमने इसको नीचे दर्शा दिया। तो अब इनके बीच परिणामी वोल्टता V बराबर V L minus V C और कलांतर 90 90 इन दोनों के बीच कितना हो गया 180 डिग्री होगा। ये बात आपको कहां समझ में आएगी, जब मैंने एक थ्योरम कराया था कि एक प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में प्रेरक कुंडली जुड़ा है तो कितना प्रतिघात होता है, है ना। जब संधारित्र जुड़ा हो तो उसका मान कितना होता है। फेजर आरेख सब कुछ समझाया था, उम्मीद करता हूं कि आप लोग देख लिए होंगे बच्चों। तो यहां पर थोड़ा सा आपको लिखना है, वोल्टता VL धारा आई से 90 डिग्री अग्रगामी है और वोल्टता VC धारा आई से 90 डिग्री पश्चगामी है, तब दोनों के बीच कलांतर कितना होगा 180 और परिपथ का परिणामी जो वोल्टता हो जाएगा बच्चों वो आपका हो जाएगा V बराबर अधिक वाले में से कम वाले को हम क्या करेंगे, घटा देंगे। बच्चों मैंने आपको क्या समझाया कि ये धारा है, क्या बच्चों धारा है। जब आपका प्रेरक कुंडली जुड़ा रहता है तब इसकी जो वोल्टता है यानी VL वो 90 डिग्री अग्रगामी है। और बच्चों जब हम बात करते हैं कि VC यानी आपका संधारित्र जुड़ा होता है तो धारा से 90 डिग्री पश्चगामी है, इसलिए हम परिणामी वोल्टता निकालेंगे तो हमेशा अधिक वाले में से कम वाले को घटा देंगे। बच्चों बहुत ही सिंपल है परिणामी वोल्टता, VL का मान है आपका I into x L और बच्चों VC का मान है I into X C. I into कितना हो गया एक्स सी, दोनों में से बच्चों आई हम कॉमन ले लेंगे तो X L X L minus X C हो जाएगा। या कि बच्चों आप आई रहने दें, एक्स एल का मान होता है ओमेगा एल, आपने पढ़ा है, और एक्स सी का मान होता है वन अपान ओमेगा सी। तो ये आपका आ गया बच्चों परिणामी वोल्टता। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है, क्योंकि एक एक पॉइंट हमको निकालना है। पहला चीज बोला गया है परिणामी वोल्टता भी है, है ना, धारा कलांतर सब कुछ निकालना है। तो कलांतर तो हमने बता ही दिया है कि कलांतर कितना बच्चों दोनों के बीच 180 डिग्री है, तो परिणामी वोल्टता के साथ कलांतर भी आप लिख सकते हो। इसको हम समीकरण चार दे देते हैं बच्चों, चाहे इसको आप समीकरण चार दे दो आपकी इच्छा है, चाहे इसे ही समीकरण चार दे दो, इसको समीकरण चार दे दो, ये पांच दे दो, ठीक है। क्योंकि हम आप, आपको अब यहाँ पे धारा का मान निकाल कर बताएंगे कि धारा कितना होगा बच्चों। चलिए शुरू करते हैं। अगले स्टेप में आपको क्या लगाना है हेडिंग कि भाई धारा निकालने की प्रतिबाधा, पहले पहले प्रतिबाधा निकालते हैं, ठीक है। प्रतिबाधा मतलब डाला गया अवरोध यानी आर जो होता है ना, तो यहाँ पे प्रतिबाधा हो जाएगा। देखो बच्चों, चूंकि आप लोगों ने अभी देखा समीकरण चार, समीकरण चार से सर समीकरण चार में तो हमने इतना देखा कि V बराबर I into X L minus X C, तो यहां से पक्षांतर करेंगे तो V बटा आई हो जाएगा X L minus X C. अरे V बटा आई तो R के बराबर होता है, लेकिन यहां पर हम R represent कर नहीं सकते हैं क्योंकि यहां पे तो प्रतिबाधा है, इसलिए इसे Z से प्रदर्शित करेंगे। तो इस समीकरण की तुलना ओम के नियम से कर देंगे बच्चों की V बटा आई बराबर आर से करेंगे तो V बटा आई क्या है, परिपथ का प्रतिरोध है, लेकिन प्रतिरोध कह नहीं सकते क्योंकि ये परिपथ का क्या है, प्रतिबाधा है, क्योंकि जब कॉम्बिनेशन में होता है तो अवरोध ही प्रतिबाधा होता है बच्चों, इसलिए प्रतिबाधा को हम जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। तो V बटा आई को आर न लिखकर जेड से रिप्रेजेंट कर देंगे तो X L minus X C आ जाएगा, तो ये आपका आ जाएगा प्रतिबाधा एक्स एल का ओमेगा एल और एक्स सी का वन अपान ओमेगा सी। ये बच्चों आपका आ चुका है प्रतिबाधा। किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है, बताओ जरा।
प्रतिबाधा क्यों आसानी से निकाल लिया ना अपन ने, बहुत ही सिंपल है, कुछ भी नहीं है। हमने कहा कि V अपान आई बराबर आर होता है ओम के नियम से, लेकिन बच्चों ये ओम के नियम से डाला गया अवरोध है, लेकिन यहाँ पे जो अवरोध है वो तो प्रतिबाधा है, क्योंकि कॉम्बिनेशन में जो अवरोध होता है वो प्रतिबाधा के बराबर होता है, इसलिए भाई जेड के बराबर हो गया, कोई दिक्कत तो नहीं है। इसको आप जो भी समीकरण देना चाहो, जैसे मैंने कह दिया समीकरण पांच, तो पांच दे दो। अब हम बात कर लेते हैं धारा के लिए बात बच्चों, ठीक है। धारा ये एलसी परिपथ है, एल और सी जुड़ा हुआ है, है ना, तो यहां पर लिखेंगे एलसी परिपथ। एलसी परिपथ मतलब प्रेरक कुंडली और संधारित्र में बहने वाली धारा, में बहने वाली धारा, धारा कितना होगा बच्चों, धारा का समीकरण होता है आई बराबर I naught sine omega T. अब भाई साहब देखो पाई बाई टू हो जाएगा, क्यों, क्यों कारण बताता हूं। अभी मैंने आपको समझाया था कि ये धारा जो है इससे आगे है, वीएल आगे है, लेकिन वीएल से धारा पीछे है कि नहीं है, ठीक है, मतलब वीएल से धारा की बात करता हूं तो पीछे है, वीएल से 90 डिग्री पीछे है धारा और वीसी से 90 डिग्री आगे है धारा। भाई धारा बीच में है तो वीएल से नीचे है और वीसी से ऊपर है, इसलिए plus minus pi by two कर दिया कि, अ, वीएल से पाई बाई टू पीछे है और वीसी से पाई बाई टू आगे है। जहां पे बच्चों, जहां आपका आई कितना होगा, आई कितना होगा, तो आई बराबर हमें निकालना नहीं है, आई नाट निकालना है, क्योंकि आई तो हमें वैल्यू वैसे भी है, तो आई नाट का मान हो जाएगा we not upon Z, और we not का मान आपको यहाँ पे रहने देना है we not ही, और जेड का मान आपने पढ़ा ही है भाई omega L minus one upon omega C, ये चीज है बस। और यहाँ पे कलांतर, कलांतर आपका plus minus pi by two है, यहाँ पे omega T plus minus pi by two है ना कलांतर, क्योंकि भाई साहब एक स्थिति में धारा आगे है और एक स्थिति में धारा पीछे भी है, इसलिए आप लोग यहाँ पे क्लियर याद रखें। तो धारा निकल कर आ गया, प्रतिबाधा हो गया, कलांतर हो गया बच्चों, परिणामी वोल्टेज हो गया है। अब क्या चाहिए, आरेख पहले से बता दिया मैंने, ये चीज इतना ही तो है और कुछ है नहीं इसमें। फेजर आरेख भी बना दिया मैंने और इतना ही पूछा जाता है, इसके लिए अनुनाद पूछा नहीं जाता, कभी भी अनुनाद के बारे में कभी क्वेश्चन नहीं पूछा गया, इसलिए आगे करने की जरूरत है नहीं। तो हमने धारा भी निकाल लिया, आरेख तो बना ही है, धारा निकाला, कलांतर भी बता दिया, परिणामी वोल्टेज, प्रतिबाधा, सारा चीज कर दिया है ना, कम समय में कर दिया बच्चों, कोई दिक्कत नहीं है। और जो भी टॉपिक और भी रहेंगे तो मैं करा दूंगा, क्योंकि बार बार फिर मैसेज करते हैं ना सर हमारे इसमें तो है तो आप थोड़ा सा प्लीज़ करा दीजिए, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं रहता भाई, अपन तो कोशिश ही करते हैं कि मैक्सिमम आपको कराएंगे। बाकी इसके पहले जो भी वीडियोज अपलोड है हमारे चैनल पे मिल ही जाएंगे। बाकी नोट्स ले, लेना है यदि आपको, यदि एमपी बोर्ड का नोट्स लेना है या दूसरे स्टेट से आप लोग किसी भी स्टेट से, तो नोट्स ले सकते हैं। मात्र सौ रुपये लगता है एक विषय का बच्चों, प्रॉपर रूप से ऑल चैप्टर नोट्स दिए जाते हैं। अभी के लिए तो इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।